हाँ जी हाँ जी। हाँ जी। अरे यार हाँ जी
जयराम जी, मेरा सवाल ये है कि आपने ऑपरेशन लोटस की बात कही, ये ऑपरेशन लोटस एक दिन में नहीं हुआ होगा। छह विधायक जो पाला बदल के क्रॉस वोटिंग जिन्होंने किया, और ये कहा जा रहा है कि 20 विधायक और ये चाहते हैं कि मुख्यमंत्री जो कामकाज कर रहे हैं उससे वो खुश नहीं है, बदलना चाहते हैं। हरियाणा में जब ये मामला हुआ था राज्यसभा चुनाव में, उसके बाद उस वक्त के प्रभारी जो हरियाणा के थे उनको बदला गया। क्या अगर समय रहते हिमाचल के प्रभारी ने कांग्रेस अध्यक्ष को जो कुछ हुआ है और जो कुछ हो रहा है, कहीं कोई अकाउंटेबिलिटी फिक्स होगी या सिर्फ ऑपरेशन लोटस कह के इस पे इसको टाल दिया जाए?
नहीं नहीं अकाउंटेबिलिटी ज़रूर फिक्स होगी। हरियाणा में अकाउंटेबिलिटी फिक्स हुई थी, आपको याद होगा। और यहाँ भी क्यों हुआ, इस रिपोर्ट में दो भाग हैं। पहला भाग है ये क्रॉस वोटिंग क्यों हुआ, कैसे हुआ, कैसे होने दिया गया। और दूसरा भाग है सरकार को बचाने के लिए, जनादेश को पालन करने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए। ये दो भाग है। ये जब रिपोर्ट आएगा कांग्रेस प्रेसिडेंट और अपने वरिष्ठ साथियों के साथ बातचीत करेंगे और शीघ्र उस पर निर्णय लेंगे। तब तक के लिए, तब तक के लिए जो कोई फ्लैश हो रहा है, जो खबर उड़ाए जा रहे हैं, मैं कहूँगा औपचारिक तौर से बेबुनियाद है।
सर आपने कहा कि सर आप
आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ यार, आ रहा
सर आपने कहा कि सारे विकल्प खुले हैं और ऑब्जर्वर्स वहाँ पे विधायकों से बात करेंगे। क्या ये विकल्प भी खुला है कि वहाँ आप हिमाचल प्रदेश में चेहरा बदल सकते हैं?
हूँ। <laughs> मैं कैसे ऑब्जर्वर क्या कहेंगे, मैं कैसे अनुमान लगा सकता हूँ? वो बातचीत करेंगे, अपनी आपस में बात करेंगे, एक रिपोर्ट तैयार किया जाएगा और उस रिपोर्ट कांग्रेस प्रेसिडेंट को पेश किया जाएगा और उसके बाद एक निर्णय लिया जाएगा। मैं कैसे कह सकता हूं कि उस रिपोर्ट में क्या हो सकता है? मैंने मोटे तौर से कहा कि रिपोर्ट के दो भाग हैं कि ये क्रॉस वोटिंग क्यों हुआ, क्योंकि संदर्भ तो क्रॉस वोटिंग का है, ये स्थिति तो पैदा हुई है क्रॉस वोटिंग के कारण। ये क्रॉस वोटिंग क्यों हुआ, कैसे हुआ, किसकी जिम्मेदारी थी, ये सब उसमें होगा। पर साथ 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 अभी एक और मुद्दा है कि हमारा, हमारी जो सरकार है और साढ़े तीन साल हमें चलाना है। जनता के जनादेश को हमें पूरा करना है। तो गारंटियाँ हमने दी थी, उसको पूरी तरीके से लागू करना है। वो किस रूप में लागू होगा, वो उस रिपोर्ट के आधार पर ही निर्णय होगा। मैं उसके बारे में कुछ नहीं कह सकता हूँ, पर मैं ये जरूर कहूँगा कि रिपोर्ट का मकसद एक ही है, पार्टी का हित क्या है, कौन से कदम हैं जो पार्टी के लिए जरूरी है, व्यक्ति के लिए नहीं, पार्टी के लिए। पार्टी सर्वोपरि है। हाँ जी, हाँ जी, आ रहा हूं यार, आ रहा हूं।
सर, बीजेपी का ये कहना है कि आपकी जो सरकार है वो मैंडेट खो चुकी है और इसीलिए आपने पंद्रह लोगों को उनको एक्सपेल कर दिया, सस्पेंड कर दिया, वरना आज ही फाइनेंस बिल पर डिवीजन ऑफ वोट में सरकार गिर जाती।
ऑपरेशन लोटस से हम मैंडेट नहीं खो सकते। मैंडेट ने जनता ने दिया है और मैंडेट सिर्फ जनता ही वापस ले सकती है। ये बीच में ऑपरेशन लोटस चलाकर आप ये नहीं कह सकते आप जनादेश खो गए हैं। जनादेश जनता ने दिया है और जनता ही उस मैंडेट को वापस ले सकती है।
सर इधर इधर जयराम सर। सर सरकार सरकार चूँकि सरकार के मुखिया मुख्यमंत्री हैं, विधायक दल के नेता भी वही हैं और विधायकों ने वोट नहीं किया है, उन्हीं पर आरोप लगा है, तो क्या मुख्यमंत्री ने जिम्मेवारी लेते हुए इस्तीफे नहीं इस्तीफे नहीं नहीं सर सर इस्तीफे की पेशकश की है क्या मुख्यमंत्री ने, ये जानना चाहता हूं अपनी जिम्मेवारी लेते हुए।
मैं आरोप, काउंटर आरोप के बारे में कुछ नहीं कहूंगा। अभी ऑब्जर्वर वहां हैं, वो मुख्यमंत्री से बातचीत करेंगे, सभी लोगों से बात करेंगे, विधायकों से बात करेंगे, उसके आधार पर ही रिपोर्ट पेश किया जाएगा। पर मैं कह सकता हूं कि कांग्रेस अध्यक्ष ने उनको स्पष्ट निर्देश दिए हैं, सभी विधायकों से बात कीजिए, उनके मन में क्या है, उनकी जो मांगे हैं, शिकायतें हैं, सबको सुनिए और मुझे एक रिपोर्ट दीजिए ताकि हम अगला निर्णय ले सकें। और निर्णय यह है, कांग्रेस पार्टी का जनादेश जो हमें मिला था सिर्फ जनता ही वापस ले सकती है। ऑपरेशन लोटस के माध्यम से बीजेपी नहीं कह सकती है कि आप जन, जनादेश खो गए हैं। ये बिल्कुल गलत तरीका है हमारे लोकतंत्र में। लोकतंत्र में जनता जनादेश देती है, जनता वापस लेती है। हाँ मौसमी,
नंबर कितने हैं सर अभी टोटल चालीस के अलावा चालीस और तीन।
वो ये खबरें सिर्फ शिमला से आ सकती हैं।
सर himachal की सर पहले ये बताया जा रहा था कि himachal में से सोनिया गांधी जो है वो राज्यसभा जा सकती हैं और सुक्खू साहब ने इसकी पेशकश भी की थी, लेकिन वो राजस्थान से गई और ये जो चार पांच वोटों का मार्जिन था, ऐसा अंदेशा जताया जा रहा था कि क्रॉस वोटिंग हो सकती है। तो क्या पार्टी आलाकमान पहले से जानता था कि पार्टी यूनिट में जो है असंतोष है लीडरशिप को लेके और क्रॉस वोटिंग हो सकती है, और उसके बाद उसमें नकेल कसने में आप लोग विफल रहे, himachal का मूड भांपने में आप विफल रहे?
ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल गलत है। ऐसे सवाल नहीं पूछे जाते।
आपको ऐसे सवाल नहीं करना चाहिए, माफ कीजिएगा, ये बिल्कुल बेबुनियाद है, इसमें कोई तथ्य नहीं है। ये कहाँ घुमा फिरा कर, घुमा फिरा कर आप ये आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं, ये अमित मालवीय जैसे सवाल हैं, आपके सवाल नहीं है। सॉरी सॉरी सॉरी, बुरा मत मानिए, बुरा मत मानिए, नहीं नहीं, बुरा मत मानिए, ये गलत, ये गलत सवाल है, नहीं नहीं, गलत सवाल है। ये पार्टी हाईकमांड ने निर्णय लिया है, आप उस पार्टी हाईकमांड को निर्णय को टेढ़ मोड़ कर देख रहे हैं, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत। हाँ जी,
जयराम जी आपने दो बड़ी बातें कही हैं। आप संगठन को समझते भी हैं। आपने कहा कि वक्त पर कठोर फैसले लिए जाएँगे। वो कठोर अच्छा एक सवाल सर और है कि जो छह विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की है, क्या उनसे आप लोगों ने संपर्क साध लिया है?
अगर जरूरत पड़ी तो लिए जाएँगे।
क्या उनसे आप लोगों ने बातचीत कर ली है? क्या वो मान गए हैं? और अगर मान गए हैं तो वो कहाँ हैं?
अभी ऑब्जर्वर वहाँ है, उनसे बात करेंगे। अगर वो शिमला में है उनसे बात करेंगे, अगर वो शिमला में नहीं है वो कैसे बात कर सकते हैं? मेरी जानकारी के अनुसार एक दो लोग वापस आ गए हैं शिमला में, वो ज़रूर उनसे बात करेंगे। एक ने कहा है कि मैं कांग्रेस के साथ नहीं हूँ, उनसे भी बात करेंगे क्योंकि वो चुने गए हैं कांग्रेस के टिकट पर, कांग्रेस के पोल सिंबल पर। कांग्रेस को जनादेश मिला है, उनको जनादेश नहीं मिला, कांग्रेस पार्टी को जनादेश मिला है, बहुमत उनको मिला है। सबसे बात करेंगे, खुले दिल से बात करेंगे, खुले मन से बात करेंगे, सबकी राय लेंगे जो उनके मन में है, शिकायतें हैं, मांगे हैं, और जो कुछ कदम लेने हैं कांग्रेस अध्यक्ष को वो लेंगे। इन, इन, एक मिनट, इनका सवाल जो ये मुझसे नाराज हो गई, मैं उनका सवाल फिर से दोहराऊं। नहीं नहीं, क्योंकि ये आप जिस तरीके से आपने पूछा ना, अरे यहां से यहां आप कनेक्ट कर रहे हो, नहीं नहीं नहीं, वो आप इतना इतना यहां से यहां एक सीधा लाइन भी होता है, आप यहां से यहां से जा रही हो, सीधा डायरेक्ट लाइन है, सीधा डायरेक्ट लाइन है। अब अभी आप पूछोगे आप कर्नाटक से क्यों नहीं आई, तेलंगाना से क्यों नहीं खड़ी हुई, कर्नाटक में क्यों नहीं खड़ी हुई, क्या सवाल पूछते हैं आप?
सर मैं सीधा यही सवाल,
आप ये सवाल है ना, राजस्थान से क्यों खड़ी हुई? उन्होंने निर्णय लिया कि मैं राजस्थान से खड़ी होंगी।
ये सवाल नहीं है सर, और ये सारे पत्रकार जानना चाहते हैं, इस पे आप सीधा जवाब दे दीजिए सर कि हिमाचल से पहले ये चर्चा चल रही थी, सुखविंदर सिंह सुक्खू ने भी ऑफर किया था, तो क्या ये अंदेशा पहले से था सर कि क्रॉस वोटिंग?
हाँ, किसने कहा? चर्चा किसमें, किन्होंने? चर्चा मीडिया में थी, चर्चा किसने, ये खबर किसने चलाई? आप ही लोग चलाते हैं।
सर हिमाचल में प्रस्ताव भी आया था कि
नहीं, आ, कोई औपचारिक तौर से कोई आया था? औपचारिक तौर से कोई था?
औपचारिक
ऑन रिकॉर्ड बोला था सर प्रतिभा सिंह ने भी।
सब लोग कहते हैं, ऐसे तो तेलंगाना की मुख्यमंत्री ने भी कहा कि मैं चाहता हूं कि सोनिया जी तेलंगाना से लड़ें। सिद्धरामैया सिद्धरामैया जी ने भी कहा कि मैं चाहता हूं कि सोनिया जी वहां से लड़ें। ये वास्तविक है, सब लोग कहते हैं। इसका माने नहीं है कि वो हिमाचल से लड़ने वाली हैं, बुरा मत मानिए। सभी ने कहा, सुनिए, रेवंत रेड्डी ने कहा, सिद्धरामैया जी ने कहा, अशोक गहलोत ने कहा राजस्थान से आना, उन्होंने अशोक गहलोत का भी एक बयान है, डोटासरा का बयान है, सभी लोगों ने कहा कि हमारे लिए गर्व होगा कि सोनिया जी हमारे राज्य से खड़े हो राज्यसभा के चुनाव में। उन्होंने निर्णय लिया कि मैं राजस्थान से खड़ा हूं, राजस्थान में लड़ूंगी। तो ये बात, ये बात बिल्कुल मैं कहता हूं शैतानी आर्ग्यूमेंट है ये कि आप यहां नहीं गए क्योंकि यहां हमारे एमएलए भागने वाले थे। हाँ जी बोलिए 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 बोलिए। और
सर ये जो जिन छह एमएलए ने क्रॉस वोटिंग की है, जिन छह एमएलए ने क्रॉस वोटिंग की है, जिसकी वजह से आप लोग राज्यसभा का चुनाव हारे, उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई की बात कांग्रेस पार्टी सोचेगी?
वो रिपोर्ट में होगा, बिल्कुल वो रिपोर्ट में होगा, वो रिपोर्ट में होगा। मैंने आपको कहा क्रॉस वोटिंग क्यों हुआ, क्या अगले कदम लेने चाहिए कांग्रेस प्रेसिडेंट को, वो सब रिपोर्ट में होगा। एक दो दिन का इंतजार कीजिए, रिपोर्ट आएगा, ये सब आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा।
सर क्या मुख्यमंत्री बदल जाएंगे आज शाम तक?
Okay okay, last last question, last question, last question.
Sir आपने सर आपने जवाबदेही की बात की सर और ये भी कहा कि बड़े दुर्भाग्य की बात है कि कल क्रॉस वोटिंग हुआ सर। जयराम सर, आपने कहा कि जवाबदेही तय की जाएगी, जवाबदेही बनती है।
हाँ जी,
कल जिस तरह से क्रॉस वोटिंग हुआ, आपको लगता है कि सरकार के मुखिया होने के नाते सुक्खू साहब के दरवाजे तक जवाबदेही जाती है?
मैं क्या सोचता हूं, ये मेरा क्या विचार है, उसका कोई लेना देना कोई मतलब नहीं है। हमारे तीन वरिष्ठ नेता वहां हैं, सबसे बात करेंगे, रिपोर्ट पेश करेंगे। मेरे मन में क्या है, क्या होना चाहिए, उसका कोई मतलब नहीं रखता।